वाटिंडा से है कुलजीत जी स्वागत है आपका जी नमस्कार पर जी पर पहले तो मैं शुकरियादा कर रही हूँ आपका कि मेरी मम्नी के लिए हमने गोन सी अमगवाया था और उनको काफी फाइदा हो रहा है काफी अच्छा फाइदा हो रहा है जी तो PCOD की रिसोलियों की मतलब बताई की प्रावलम लेकिन वो तो अब ठीक है फिर भी मतलब वो कुछ फाइदा नहीं हो रहा हूँ और दूसरा सवाल ऐसर मेरे खुड का देता पंदरा साल का उसको नजले की प्रावलम में उसके बाल बहुत स्पेड हो रहे हैं और कुछ भी खाता है मतलब थोड़ी तेर गवाद उसको न मतलब यससे करते हैं कि लाटरी ना आजाती है ठीक ही ठीक ही यह दोनों सवालों का प्री जरूर जवाब दी बच्चे देखो बहुत धन्यवाद उपर वाले का कि आपकी मम्मी को फाइदा हो रहा है मुझ जैसे मामूली आदमे के मश्वरे से और उन्हें पूरा इलाज कराना पहले तो मम्मी का और मेरी तरफ से मम्मी को सलाम बोलना और जो बची आपकी बहन के बच्चा नहीं होता है उनके लिए एक नस्का बता रहा हूं इसब गोल की भूसी मेडिकल स्टोर पर तमाम मेडिकल स्टोर पर गाउं तक में मिलती है तो वह खरीद लें थोड़ा सा एक पैकेट इता बड़ा और उसका एक चम्मस इसब गोल की भूसी एक गिलास गर्मा गर्म दूद या पानी उसमें मिलाएं और हिलाते रहें और उसमें शक्कर मिला दें उनकी जरूरत की जित्ता मीठा वो पसंद करते रहें तो ये खीर सी बन जाती है और गौन चिलगोजा एक चुटकी बस इसे जादा नहीं बहुत तेज होता है चिलगोजे का गौन या गौन चिलगोजा वो उसमें मिला दें और यह चमच चे खा लें मीठा करके और अगर ये ज़रूरी हो तो अपने जीजा जी भी खा लें अगर उनमें भी कुई कमी होगी तो वह भी निकल सकती है बस ये रोज एक बार रात को सोते समय यह लिया करे दोनों कभी भी आप साही पे अमीद हो सकते हैं और इनका क्या सवाल था पंदरा साल का बेटा है नजला रहता है बाल दिक्कत है और खाते वक्त मोशन आ जाता है ठीक है अच्छा देखिए जिनको भी ऐसा पाबलम होता है जैसे बैटे को है इसमें इम्मुनिटी नहीं होती ह हम होती है मतलब ज़्रोट से इम्मुनिटी बढ़ाईनी बहुत जलूरी है इसके लिए बने मुराएं प्रड़क्त भी है और घरे लिनुसका भी है आपको जो आसानी हो वू करने कौने सपिस्तान उनननाव ऐलसी सपिस्तान एक ड़वा का लाम है अज्वा का लाम है ये 100 स के गरम मसालों में सुके वे शेतूत की तरह होती है ये तीस ग्राम मिलाकर पॉडर बना लें और एक चमच बच्चे को सुबही खिला दे हैं यहार मूँ खाएं तो अच्छा है और एक चमच रात को सोते बस और इसके बाद गरम पानी या चाए पीना गरम गरम कुछ चीज ल खटी चीज़े छोड़ दे तो जल्दी फाइदा होगा बाजार की खटी चीज़े छोड़ दे तो इस बच्चे को भी फाइदा हो सकता है इन दौर से है निशा स्वागत है आपका है अलो नमस्ते सर जी हलो हाकीम जी जैनिशा बहुत शुक्रिया बच्चा और कोई सवाल है हाँ सर मेरा एक सवाल है सर मेरा ना कलर बुट डाउन है इसके लिए पूचे बना बिटिया मम्मी को मेरा सलाम बोली और उनको भगवार ने फाइदा दिया और आप से और आपकी मम्मी से मेरा अनुरोध है कि ये इसको अपने तक न रखे इसको फैला दे पूरे इन दोर में एक तो वो इन दोर से करनल वर्मा का फोन नहीं आ रहा आजकर पतानी बहुत दिन हो गए बगवान करें उनकी तबीत अच्छी हो और हर रोज उड़ते थे करनल वर्मा बगवान करें वो हों सलामत हों और कलर साफ करने के लिए भी युनानी में हैं नसके देखिए आवला समझते हैं आप आवला सुकावा मिलता है खरीद ले दो सु ग्राम आवला और ये अलसी सु ग्राम ठीक है दो सु ग्राम आवला अलसी सु ग्राम और गौन बॉरिंगा सफेड सु ग्राम इनस अब को हुब बारिक बना लें पाउड़र बना लें और गन्य का रस गन्य का रस एक ग्लास के साथ इसे रोजाना चार ग्राम खाने करें रात को सोते समया, सुबह को, निहार मों, गन्य के राज के साथ, ताजे-ताजे, आप यतना चाहें, अपना कलर साफ कर सकते हैं. करणाल से हैं आचल जी, स्वागत है आपका. हेलो, नमस्कार माम. जी, नमस्कार. मैम, मुझे ये प्रोब्लम है कि पीरिट्स मेरे इंबैलिंस रहते हैं. अच्छा, आपकी उमर कितनी है? अठारा साल है, मैम. अठारा साल, पीरिट्स इंबैलिंस रहते हैं. आप हैं अभी लाइन पर? यस मैम. बच़ा ये बताई कि ज्यारा आते हैं जल्दी आते हैं या देर में आते हैं agrair Alramma जिया मतल Musical दोड़ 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 आराते हैं और बोर कभी चल जाँ आजाते है nesse अ हिर्य डेट पहं नहीं आते मतलब ज्यादा रहते हैं, हमेशा रहते हैं, एक दो डॉप आते हैं नहीं से ज्यादा नहीं रहते हैं, मतलब थोड़े थोड़े रहते हैं, थोड़े थोड़े आते हैं, हर वक्त आ जाते हैं का भी भी ठीक गौंद चलगोज़ एक डायः फूरूट है जो सबसे महेंगे डायः फूरूट एक चुटकी गौंद चलगोज़ आप खालिया करें रोजाना रात को सोते समय खाएं और अधा चुटकी खाने का सोडा या नमक दो गिलास पानी मिलाकर ये पानी पी लिया करें बस एक ही बार लेना बहुत तेज होता है आपकी इस हमेस्या हल होना मुम्किन है गाजबाद से है सोंपाल जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम नमस्कार सर जय ही सौंपाल जी स्वागत है परिवार कुषल मंगल सब बहतर है आप बताएं आप किना कुषल बंगल हाजी हकीम साथ, मैं आपको ताज बर से प्रोगाम देख रहा हूँ, आप किस्री बार कुन कर रहा हूँ, तिनो बार कॉल लगी है, मैटम कुछ गुशें में लिखल आप हकोशली, हाज हुआ हकीम साथ, हुमारा पोता है, शे साल का, उसको जुखान थासी बहुत होता है, इनके अपना अधिकी रेया तो एक तो sollकाचे है नो रिये इनकी दादि कि नाटक साब उनके सुगरमागी थोड़ा आराम है थोड़ा ही आराम है और गुत्नों में बहुत कम आराम है कितने दिन से ले रहे हैं दाई में इन नहोंगे लोग साब ठीक है अच्छा देखिए दादी हो या पोता हो उमर जादा हो या कम हो लेकि सब पर ये बात लागू होती है लेकि अगर दादी हैं तो बहुत मैंती होंगी जिद्धी होंगी मानती नहीं होंगी तो मैंने कहा है जाड़ू कमचा नहीं करना और वेस्टन टॉयलेट इस्तवाल करना अगर नहीं करते है हैं तो कराइए तो ठाइब है ने बहुत ज़्यादा फाइदा हो रहा चाहिए कम क्यों हो रहा है वह दो ही चीजे होती है यह भगवार ने तो बड़ी अच्छी दवा बरता है बनाई है और हम कुछ गलती करते अब यह तो मैं गलती कर रहा हूं यह दादी गलती कर रही तो लेक लिजए कौन गलती कर रहा है और आदा आदा ग्राम गौनसीया दे जिनको दो बार से फायदा नहीं होता वो तीन बार भी आदा आदा ग्राम ले सकते हैं काफी टाइम हो गया कम पाइदा है और यह जो लजला का मर्ज है यह सबसे खतरनाग है हलांके हम इसको बहुत ह एर्वेद में सपिस्तान सो ग्राम उन्नाब सो ग्राम अल्सी सो ग्राम उन्नाब का कुछ्री निकाल के फैंक दें ये एक बेर होता है एर्णी बेर जिसे उन्नाब कहते हैं सपिस्तान उन्नाब अल्सी सो सो ग्राम खरीदें और 30 ग्राम पीपले जो हमारे किचन के गरम मसालो पाई जाती हैं तो वो मिला के पाउडर बना लें ये पाउडर जितना ये पाउडर है ये सफूफ है जितना उतने ही शेहद में मिक्स करके रख दें अब ये एक चाटन हो गई माजून हो गई चमन प्राश हो गई समझ लीजे बच्चा आदादा चमच का है सुबा शाम निह एक चमच खाएं इसी तरह दूर छोड़ दे खटी चीजे छोड़ दे बिल्कुल और ये कमस कम पांचे महीने दोनों लोग खाएं दोनों को फाइदा होना मुम्किन है शिफ कुमार प्रसाद जी है जहार खंड से स्वागत है आपका बताईए सर आपका सवाल मेरा सवाल है करक्от दूर पसलेदगोर है हो है पार हा तर यहां पैर हार ँथ में तर्द रहता है शोगर पसटार लेकर चैनर राभ रतती है ओमर कितनी है आपके यह जख ठल रहा है ठीक यह सः मर्यां ज़ भीघाए कर शांगर यह खिल और है खुप्स पैर में दर्द शूगर है कन अच्छे देखिए अगर दर्द है तो दुनिया का सबसे पहतर रौ मैटेरियल मेरे नजदीक गौन सिया माना जाता है अगर असली मिल जाए तो गौन सिया असली ने और आदा गिराम एक चमच या दो चमच घी में मिलाकर ऐसे या बदाम के तेल में मिलाकर आदा गिराम दिन में दो बार खालिया करें तो कब्स और ये दोनों चीजें एक साथ आपकी अच्छी हो सकती है शुगर कंट्रोल है तो वही दवा लेते रहे जो आप लेते हैं ये आप असली गौन सि इसे इस्तेमाल करें पर अपको फाइदा मुम्किन है अगले कॉलर है दिल्ली से रमेश शर्मा जी स्वागत है आपका रमश Kore आप संभार मैं रमेक्षरमा बोल रहा हूं देली से, मैडम जैतुन का सिर्का और जैतुन का नमक लिया था ठीक है तो जैतुन का सिरका क्योंकि मैं डायविटिक हूँ तो डायविटिक की वैसे बताया था डॉक्साद ने कि वही ब्रेकफार्स से पहले तीन चम्माच और डिनर के बाद से पहले तीन चम्माच तो मैं बोट डेली ले रहा हूं मेरी कंट्रोल तो है वाकि विल्कु सुपर और दूसरा है जैतुन का नमक जैतुन का नमक मैं डिनर के आदे घंटे बाद एक ग्लास पानी में डाले एक चुटकी डाल करकर जासा आपने बताया वैसा मैं ले रहा हूं और तो मेरी प्रॉब्लम यह है कि मेरे गैस बहुत बनती है और खाना डायश नहीं होता खाना खा इसा करना है कि ज्यादा फाइदा दे तो नमक जैतुन दो गिलास पानी मिलाएं और सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया और मेती का दाने इस सौशो गिराम लेके पॉडर बना ले और इस से खाया करें आप और डायवटीस कंटॉल होने लगी अच्छी बात है अपनी शुरू हो गया और हजम होने वाली चीज़े खाया करें वरना यह जो छे चीजों का नुसका मैंने बताया इसके साथ लेंगे तो यह हजम को आपके दुरुस्त करता है और सिस्टम को पेट के अच्छा करता है अप लगाता है फैदा उठाए मेरी दूआ है कि आप जल्दी मैंने अपने मारे में पूछना है कि एको ना खांसी बहुत जल्दी हो जाती है और प्रावलम बैटी है अचला खारिश होती है और अमेरी को बावा कि प्रावलम जल्दी हो जाती है पाइल्स की मैम खांजी मैम आपके उम्र कितनी है उमर 40 साल ठीक उज़ देखिए एक नि सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती और अलसी ये साथ चीज़े होगी एक बार और बोलता हूं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती और अलसी इन सब को सो सो ग्राम लेकर पॉडर बनाएं और नमक जैतुन आता है कि ये असली ले और एक चुटकी नमक जैतुन दो गिलास पानी मिलाएं और खाने किसे पहले एक चमची पाउडर जो मैंने बनवाया आप से साथ चीज़ों का खाएं और इस पानी से खाएं इनमें बस एक बार या दो बार आपकी परिशानिया अच्छी होना मुम्किन है